हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल zig zag technical में। दोस्तों, आज बात करेंगे हाइड्रोलिक प्रेशर स्विच क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं और क्या इनकी वर्किंग रहेगी। इसके ऊपर हम पूरा डिटेल में जानेंगे और समझेंगे कि किस तरीके से ये काम करते हैं हाइड्रोलिक सिस्टम में। तो सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूँ तो हाइड्रोलिक प्रेशर स्विच होते क्या हैं। ये जो प्रेशर स्विच है आपको पिक्चर में देखने को मिल रहा है, ये प्रेशर स्विच होते क्या हैं। तो एक प्रेशर स्विच जो होता है वो मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल डिवाइस होती है। मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल डिवाइस होती है जो क्या करता है, जो हमारा फ्लूइड होता है, ये जो फ्लूइड होता है इसमें यहाँ पर हमारा फ्लूइड हाइड्रोलिक प्रेशर यहाँ पर आता है। हाइड्रोलिक प्रेशर यहाँ पर हमारा पहुँचेगा इस पोजीशन पे। इस प्रेशर स्विच को हम किसी हाइड्रोलिक सिस्टम के मेन प्रेशर के साथ में फिट करते हैं। ये जो यहाँ पर प्रेशर आएगा, हाइड्रोलिक प्रेशर आएगा, तो इस जो प्रेशर को कंटिन्यूसली मॉनिटर करता है। और ये जो नॉब दी हुई है, इससे हम इस प्रेशर रेंज को सेट करते हैं। मीन्स इसे प्रेशर रेंज को किस तरीके से सेट करते हैं, जितना हमें मिनिमम प्रेशर रेंज चाहिए। बाय द वे हमें 40 केजी प्रेशर रेंज चाहिए किसी भी प्रेशर स्विच में। अगर हाइड्रोलिक सिस्टम में 40 केजी प्रेशर नहीं आ रहा है तो ये प्रेशर स्विच इलेक्ट्रिकली एक्टिवेट नहीं होगा। तो कोई भी हमारी प्रोसेस है, सपोज़ आप बात करें कि हमारा कोई यहाँ पर कोई वर्किंग का कोई पीस है, इसको किसी हाइड्रोलिक प्रेशर से पकड़ना है, ये हमारा हाइड्रोलिक प्रेशर से पकड़ना है इसको, तो हाइड्रोलिक प्रेशर से इसे अगर हमें पकड़ना है तो ये जो प्रेशर है ये 40 केजी का रिक्वायरमेंट होती है। इस प्रेशर की जो रिक्वायरमेंट है वो 40 केजी है। तो इस पीस को पकड़ने के लिए 40 केजी की रिक्वायरमेंट होती है। अगर इससे कम प्रेशर रेंज अगर हमको होता है कि अगर 35 केजी अगर हमको हाइड्रोलिक प्रेशर मिल रहा है तो ये जो पीस है सही से पकड़ेगा नहीं, या फिर हो सकता है कहीं प्रोसेस में चल रहा हो तो गिर जाएगा और हमारा पार्ट का कुछ जो काम होना है वो ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हाइड्रोलिक प्रेशर है वो 40 केजी ही रहना चाहिए। तो 40 केजी प्रेशर कैसे रहेगा दोस्तों, ये हमारा सिस्टम कैसे काम करेगा? अगर हम इसमें मैकेनिकली इंटरलॉक कर दें, इलेक्ट्रिकली इंटरलॉक करें, तो जो हमारा सिस्टम जो डिज़ाइन होगा उसमें ये होगा कि जब तक 40 केजी प्रेशर ना आए तब तक ये जो काम है ये हो ही ना, मीन्स ये आगे जाए ही ना, ऑटो ऑटो में साइकिल चले ही ना। ये जो हमारा प्रोसेस है इसके लिए सिलेंडर आगे बढ़े ना, इस पीस को पकड़े ही ना, जब तक 40 केजी प्रेशर नहीं मिलता है। तो 40 केजी प्रेशर मिलने के बाद ही ये काम हो। तो इसके लिए क्या होता है कि अब जो यहाँ पर प्रेशर स्विच है वो क्या करता है, कंटिन्यूसली मॉनिटर करता है कि हमारा प्रेशर कितना आ रहा है, क्योंकि हमने इस नॉब की मदद से प्रेशर को 40 केजी सेट कर दिया है, क्योंकि इसकी भी एक रेंज होती है प्रेशर स्विच की। इसमें हम सेट कर सकते हैं कि कितना प्रेशर रेंज के बाद हमारा सिस्टम एक्टिवेट होना है। तो यहाँ पर जो हाइड्रोलिक प्रेशर है, जब तक 40 केजी नहीं आएगा तब तक ये प्रेशर स्विच एक्टिवेट नहीं होगा। और एक्टिवेट कैसे होगा दोस्तों, ये ऊपर आपको यहाँ पर ये होल्डर दिया हुआ है, कॉइल का होल्डर सा दिख रहा है। यहाँ पर क्या है, हमारे इलेक्ट्रिकल कनेक्शन होते हैं। तो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन किस तरीके से होते हैं मैं आगे आपको दिखाता हूँ। तो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन जो होते हैं वो इस तरीके से होते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जैसे आपको देखने को मिलेगा कि ये हमारा कोई भी स्प्रिंग है, तो ये ये स्प्रिंग पार्ट है हमारा, और ये है हमारा कॉमन पार्ट। ये हमारा डायफ्राम के साथ में स्प्रिंग लगी रहती है। तो क्या होता है, जब प्रेशर आता है इस पूरे सेक्शन में जो प्रेशर आएगा वो क्या होगा कि जैसे अगर आप यहाँ पर बात करें, यहाँ पर से हमारा कोई प्रेशर आया तो प्रेशर एक हाउसिंग के अंदर आएगा, यहाँ पर एक हाउसिंग होगी उसके अंदर आएगा। तो जो ये जो स्प्रिंग वाला पार्ट है, ये हमारा नॉब वाला पार्ट है, इससे स्प्रिंग की टेंशन को कम और ज़्यादा करते हैं। जितना ज़्यादा हम स्प्रिंग की टेंशन को कर देंगे उतना ज़्यादा प्रेशर की रिक्वायरमेंट होगी इस स्विच को इस पोजीशन में आने के लिए। ये जो कॉमन स्विच है, इसको यहाँ पर इस पोजीशन में आने के लिए, एनओ से टकराने के लिए, जो एनओ पॉइंट कांटेक्ट दिया हुआ है, इस पॉइंट से टकराने के लिए उतनी ही ज़्यादा प्रेशर की ज़रूरत होगी। और जितना हम इसे ढीला छोड़ेंगे इस स्प्रिंग को, प्रेशर जो नॉब है उससे, तो यहाँ पर जो प्रेशर आ रहा है अगर ढीला हम छोड़ेंगे तो उतना कम फोर्स इसमें लगेगा और ये इसके साथ में टकराएगा। तो अगर फंडे जो अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमारा क्या है, कोई भी बाय the way यहाँ पर 24 वोल्ट की सप्लाई हम दे देते हैं कॉमन पे। तो कोई भी हमारा कोई यहाँ पर पीएलसी लगा हो या फिर कोई रिले लगी हो जिसके थ्रू हम लोग यहाँ पर से कमांड लेते हैं, तो यहाँ पर हमारा कॉमन सप्लाई यहाँ पर हम दे देंगे। तो कॉमन सप्लाई यहाँ पर हम दे देंगे, रिले एक्टिवेट करेंगे तो ही हमारा हाइड्रोलिक सिस्टम ऑन होना चाहिए। हाइड्रोलिक सिस्टम में जो आगे काम होना है वो होगा। तो 24 वोल्ट की रिक्वायरमेंट हमको यहाँ से है, तो 24 वोल्ट यहाँ से एनओ से जाएगा और 24 वोल्ट तब सिस्टम को मिलेगा जब ये इसके साथ में टकराएगा। तो ये जब टकराएगा, जब यहाँ पर 40 केजी प्रेशर आएगा, तो 40 केजी प्रेशर जब तक नहीं आएगा तब तक ये इसके साथ में टकराएगा नहीं, क्योंकि हमने यहाँ पर जो नॉब की सेटिंग की है वो 40 केजी की हुई है। इससे कम अगर 40 केजी से कम का प्रेशर रहेगा तो ये यहाँ पर इसके साथ में नहीं कांटेक्ट बनाएगा और जो हमारा हाइड्रोलिक सिस्टम में जो इंटरलॉकिंग की हुई है वो नहीं होगी और जो हमारा काम आगे होना है वो नहीं होगा। तो इस तरीके से मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंटरलॉक से प्रेशर स्विच को यूज किया जाता है और इसका जो यूज है वो हमारा हाइड्रोलिक सिस्टम के जो ऑप्टिमाइजेशन है उसमें किया जाता है। तो अभी यहाँ पर हम बात करें इस पॉइंट का क्या यूज है, ये जो पॉइंट है एनसी, इसका क्या, क्या यूज है। तो कई बार जो हमारा पीएलसी है, एचएमआई सिस्टम है, उसमें हमें दिखाना होता है कि लो प्रेशर आ रहा है, लो प्रेशर है तो इसलिए हमारी मशीन नहीं चली, क्योंकि मशीन को कोई ना कोई सिग्नल देना पड़ेगा कि अभी लो प्रेशर है। तो लो प्रेशर जब ये इसके साथ में कांटेक्ट में रहता है तो एनसी से जो हमारी कमांड हमने जो इंटरलॉकिंग ली होगी वो क्या दिखाएगा किसी भी स्क्रीन में कि हमारे, हमारा अभी सिस्टम में लो प्रेशर आ रहा है और जिसकी वजह से अभी हमारा hydraulic system auto cycle में नहीं जा सकता है। तो इस पॉइंट का भी यूज किया जाता है जब प्रेशर का रेंज कम आ रहा है, तो इसका भी यूज कर सकते हैं, इसका भी यूज कर सकते हैं। तो जो हमारा अगर प्रेशर सेटिंग की रिक्वायरमेंट में ज़्यादा है, ज़्यादा हमारे प्रेशर में कोई चीज़ चल रही है तो लिमिट को यहाँ से सेट करेंगे और अलार्म को दिखाने के लिए यहाँ पर से हम शो कर सकते हैं। तो इस तरीके से प्रेशर जो स्विच है वो काम करता है। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। इस तरीके के हाइड्रोलिक बेस्ड, न्यूमेटिक बेस्ड और इलेक्ट्रिकल ऑटोमेशन बेस्ड वीडियोस मैं बनाता रहता हूँ। लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को और सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। धन्यवाद।